Hello friends, welcome back. मैं निमिषा। तो आज मैं Kimami Seviyan की video लेके आई। इस बार रमज़ान दिनों में आप ये ज़रूर बना के ट्राई करना, एकदम बढ़िया और एकदम स्वीट रेसिपी, एकदम टेस्टी है और झटपटी बन जाने वाली रेसिपी। दस से पंद्रह मिनट का टाइम ही आपको लगेगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बर्तन में मैंने शुगर ऐड कर लिया है, एक कप शुगर लिया है। उसके अंदर हमें एक कप पानी और थ्री फोर्थ कप जितना पानी हम ऐड कर लेंगे। और इसके अंदर हमें ऑरेंज फूड कलर ऐड कर लेना है। आपको ये नहीं डालना है तो आप इसे कम्प्लीटली स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने दो चुटकी जितना मैंने ऑरेंज फूड कलर ऐड कर लिया है। इसे भी हमें बहुत ज़्यादा हमें सिरप कुछ नहीं बनाना है, बस हल्का सा मेल्ट हो जाए उतना ही करेंगे हम। तो इसे एक साइड में होने देते हैं। तब तक एक कढ़ाई ले ली है, उसे में तीन से चार टेबल स्पून हम घी ऐड कर लेंगे इसके अंदर। और इसके अंदर मैंने छोटी वाली जो सेवइयाँ आती है ना वो मैंने ले ली है, वन फिफ्टी ग्राम मैंने ले लिया है, डेढ़ सौ ग्राम ले लेना है हमें। और इसे मैंने इसे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो उसे हमें रोस्ट कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे करके कीजिएगा क्योंकि ये जल्दी रोस्ट हो जाता है और फिर जल्दी ब्राउनिश कलर, बहुत ज़्यादा डार्क डार्क एकदम ब्राउनिश कलर हो जाएगा। इसलिए आपको इतना ऐसा जलाना नहीं है, इसलिए ध्यान से केयरफुली कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं अभी अच्छे से होने लगा है। अब इसके बाद में हम इसके अंदर रेजन ऐड कर लेंगे। ये जो पीले वाली किशमिश आती है ना वो मैंने ऐड कर ली है इसके अंदर। तो मैंने दो हैंडफुल जितना मैंने ऐड कर लिया है। अब इसके अंदर मैंने काजू, बादाम और पिस्ता को इस तरह चॉप करके उसे भी मैंने इसके अंदर ऐड कर लिया है। उसे भी हमें घी के अंदर इसके साथ में रोस्ट कर लेंगे। अब ये हो चुका है। तब इसके अंदर हमने जो शुगर सिरप रेडी करके रखा था तो उसे हमें ऐड कर लेना है इसके अंदर। तो इसे मैंने मीडियम फ्लेम पे रखा, आप देख सकते हैं एकदम मीडियम फ्लेम पे करके करना है आपको। ये एकदम अच्छे से हो चुका है। तब इसके अंदर हमने शुगर सिरप रेडी करके रखा था उसे मैं थोड़ा थोड़ा करके ध्यान से ऐड कीजिएगा। तो इसे मैंने पूरा ही इसके अंदर ऐड कर लिया है। अब इसे थोड़ा मीडियम फ्लेम पे कर लेंगे। और उसके बाद में मैंने आधा कप मैंने दूध मिल्क पाउडर आता ना हमारा जो, तो उसे ऐड कर लेंगे। आपके पास खोया है तो आप वो ऐड कर सकते हैं, अगर खोया नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, इस तरह से भी खोए का ही टेक्सचर मिलेगा। तभी हमें आपको मिक्स नहीं करना है इसको, इस तरह फैला के इसे ढक के पाँच से दस मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे छोड़ दीजिए। और उसके बाद में एकदम मिक्स कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं एकदम मावा जैसा इफेक्ट आएगा। और जैसे देखो वो दरदरा जैसा रहता है ना मावा ऐड करते हो तो सेम उस तरह से रहेगा ये, है ना। एकदम टेस्टी लग रहा है ना आपको। तो अब इसके अंदर हम एकदम इलायची पाउडर ऐड कर लेंगे इसके अंदर और उसे भी हमें डाल के मिक्स कर लेंगे। और इसे ढक के एकदम लो फ्लेम से पाँच से सात मिनट के लिए इसे पकने देंगे। जितना भी एक्स्ट्रा जो भी मॉइस्चर है वो सारा निकल जाएगा, इसलिए हमें इसे मिक्स करके इसे छोड़ देंगे बंद करके। इसे एक ढक्कन से ढक दीजिएगा। उसके बाद में आपको लो फ्लेम पे करके रख लेना है पाँच से सात मिनट के लिए। तो इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, इतना इनफ है। अब इसे मैं ढक देते हैं। अब इसके अंदर आपके पास रोज़ एसेंस है तो या फिर केवड़ा एसेंस जो भी आपके पास है वो आप ऐड कर सकते हैं। मेरे पास ये रोज़ एसेंस था तो मैं इसके अंदर दो ड्रॉप जितना मैं ऐड कर लूँगी। बहुत ज़्यादा फ्लेवर नहीं डालना है आपको, एक कोई वन फोर टी स्पून जितना ही ऐड कर लेना है। तो उसे भी डाल के मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब इसे ढक देंगे हम, अब इसे होने देते हैं।
तो है ना एकदम झटपट बनने वाली रेसिपी। आपको फ्रेंड्स कैसी लगती है मेरी रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आगे भी कौन कौन से वीडियोस देखना चाहते हैं मुझे बताते रहेंगे तो मैं आपके लिए ज़रूर लेके आती रहूँगी। और हाँ, मेरे वीडियोस सारे अच्छे लग रहे हैं तो फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करना। और जो भी नए फ्रेंड्स जुड़े हैं अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा। बाजू में जो बेल आइकन है उसे क्लिक करना ना भूलिएगा, उसमें ऑल वाला ऑप्शन क्लिक करना तो ये मैं नए नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहेगी। तो आप देख सकते हैं हमारी Kimami Seviyan रेडी हो चुकी है सर्व करने के लिए। इस बार ईद में ज़रूर बना के देखना। उम्मीद करती हूँ आज की video आप सभी को अच्छी लगी। नेक्स्ट video में फिर से मिलते हैं। Bye friend, thanks for watching.